अभी स्टार्ट क्या करेंगे, एसी, emi15 कंप्लीट हो गया है, अभी एसी स्टार्ट करेंगे। तो एसी में क्या है, फर्स्ट एसी में क्या देखना है, तो एसी में देखो ऐसा है, तो एसी में करंट इज कंटिन्यूअसली चेंजिंग। थोड़े टाइम के लिए करंट पॉजिटिव है, फिर बढ़ता है उसमें, फिर कम होता है, फिर निगेटिव में जाता है, फिर बढ़ता है, फिर पॉजिटिव में, फिर कम होता है निगेटिव में। तो करंट का वैल्यू इज ऑलवेज चेंजिंग, ठीक है, ओके। अब मुझे ओहम्स लॉ अप्लाई करना है, तो ओहम्स लॉ क्या है? ओहम्स लॉ है resistance is equal to V divided by R. Resistance is equal to V divided by I. अब अगर डीसी सर्किट है तो ये अप्लाई करना मुझे सिंपल है, V का वैल्यू एक ही रहता है डीसी सर्किट में, करंट का भी वैल्यू फिक्स रहता है, तो डिवाइड किया तो गेम हो गया। अब इधर, इधर V का वैल्यू भी चेंजिंग है, करंट का वैल्यू भी चेंजिंग है, तो इस इक्वेशन में डालने का क्या और निकालने का क्या, तो रेजिस्टेंस का वैल्यू भी ऐसा चेंज होते रहता है क्या? रेजिस्टेंस का वैल्यू तो चेंज नहीं होते रहता, रेजिस्टेंस तो फिक्स रहता है। तो फिर कौन सा वैल्यू V पुट करने का, कौन सा वैल्यू I पुट करने का, तो इसलिए काम चलने लगा। डालने का क्या, इक्वेशंस में डालने का क्या, तो एवरेजेस निकालना इसका चालू किया, साइंटिस्ट लोगों ने इसका एवरेज निकालना चालू किया। तो इसका फुल साइकिल का एवरेज भी लफड़ा मारता है, एवरेज भी जीरो है, जितना टाइम पॉजिटिव करंट है उतना ही टाइम निगेटिव करंट है, तो इधर से इधर तक एवरेज भी लिया, A V full cycle, full cycle मतलब ये वन साइकिल, सेकेंड साइकिल ऐसा बोलते हैं इसको, तो वो भी जीरो है। फुल साइकिल का एवरेज निकाला तो वो भी जीरो है। फुल साइकिल का एवरेज का मतलब क्या रहता है? फुल साइकिल का एवरेज का मतलब रहता है charge transfer divided by time.
फुल साइकिल का एवरेज मतलब इतने टाइम में how much charge is transfer divided by full cycle का टाइम मतलब टाइम पीरियड, ऐसा रहता है। तो ये भी जीरो रहता है। और फिर पकड़ने का क्या, फिर पकड़ने का क्या, अब ये इंटीग्रेशन में भी लिख सकते हैं। अब तुम लोगों को देखना है तो देखो, डर लग रहा है तो मत देखो। I D T का इंटीग्रेशन मतलब ही चार्ज रहता है, अपॉन डी टी का इंटीग्रेशन मतलब ही टाइम रहता है। तो zero to capital T, zero to capital T, zero to capital T मतलब यहाँ से यहाँ तक इंटीग्रेशन। अब ये समझ नहीं रहा तो ज्यादा टेंशन मत लो, छोड़ो, या फिर डायरेक्ट रट्टा मारो, डायरेक्ट रट्टा मारो, ऐसा भी चलता है। तो क्या है, ऐसा है, क्या है, ऐसा है। तो एक average value for half cycle भी निकाल सकते हैं। हाफ साइकिल मतलब इधर से इधर तक के एवरेज मारने का, यही काम करने का, यही फॉर्मूला, लेकिन जीरो से टी इंटीग्रेशन नहीं मारने का, जीरो से टी बाई टू मतलब आधे टाइम में कितना चार्ज ट्रांसफर हुआ अपॉन उतना ही टाइम। अभी इधर क्या किया है, पूरे टाइम में कितना चार्ज ट्रांसफर हुआ अपॉन पूरा टाइम, तो वो तो जीरो है, वो तो जीरो है। थोड़ा टाइम करंट उधर जाता है वायर में, थोड़ा इधर आता है, थोड़ा उधर, थोड़ा इधर, थोड़ा जाता ही नहीं चार्ज। अभी ये वायर में समझो अगर एसी है, इस वायर में अगर एसी भाग रहा है तो थोड़ा टाइम नीचे ऊपर, फिर नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे ऊपर, चार्ज ऊपर नीचे ऊपर नीचे करता है, चार्ज जाता ही नहीं किधर। एक्चुअली चार्ज उधर ही उधर ही है, बस ऑसिलेट मार रहा है। एसी में चार्ज किधर जाता नहीं, उधर ही रहता है, बस ऑसिलेट करते रहता है। तो सही बात है, जीरो करंट चार्ज ट्रांसफर ही नहीं हो रहा तो क्या, ये ऊपर का पार्ट जीरो होता है, टाइम तो कुछ तो आएगा, लेकिन ऊपर का चार्ज ट्रांसफर ही नहीं होता एसी में। तो हाफ साइकिल का एवरेज मतलब ये दो आधा साइकिल है, हाफ साइकिल है, इसका एवरेज, हाँ इसमें ट्रांसफर होता है ना चार्ज, आधे साइकिल में देखो, आधे साइकिल में चार्ज ऊपर गया, नेक्स्ट आधे साइकिल में चार्ज नीचे, तो आधे साइकिल में तो चार्ज ट्रांसफर हो गया है, हाफ साइकिल में चार्ज ट्रांसफर होता है और नेक्स्ट हाफ साइकिल में उधर ही जाके बैठता है। तो फुल साइकिल में no charge transfer happens, but half cycle में होता है। तो यही इंटीग्रेशन वापस मारने का, I D T zero to T by two, लेकिन और नीचे भी zero to T by two only D T. अब इसका इंटीग्रेशन डी टी का टी आता है और इसका इंटीग्रेशन किया तो टी बाई टू ही आता है, ये यहाँ पे टी आता है, इसका इंटीग्रेशन टी आता है। अब तुम लोगों को इंटीग्रेशन नहीं आता तो टेंशन मत लो, इसका इंटीग्रेशन टी आता है, आता है तो समझेगा तुम लोगों को, इसका इंटीग्रेशन टी है। अब इसका इंटीग्रेशन मतलब टाइम कितना, आधे साइकिल का, आधे साइकिल का टाइम कितना, तो ये टी बाई टू आता है।
तो इसको इंटीग्रेट मारो, इसको इंटीग्रेट मारोगे, आई मतलब आई को पुट करना पड़ेगा, I naught sine omega t, I naught cos omega t, either of two, कुछ तो पुट करना पड़ेगा फिर आएगा। तो वो आता है, ऐसा आता है two I naught upon pi. अब पाई मतलब पाई है कांस्टेंट, टू मतलब टू है, आई नॉट क्या है, आई नॉट मतलब peak value of current, current maximum कितना जाता है, that is peak value of current. Current maximum कितना जाता है, that is peak value of current. Current minimum कितना मारता है, वो भी पीक वैल्यू, ये माइनस आई नॉट रहता है। तो करंट मैक्सिमम कितना मारता है, दैट इज आई नॉट। ठीक है, सब अच्छा है, सब अच्छा है। अब एक आरएमएस वैल्यू आता है, इसका आरएमएस वैल्यू अभी किधर डालो, इधर डालो, कॉप्चे में लो इधर। आरएमएस मतलब रूट मीन स्क्वायर वैल्यू, ये काम का चीज है, ये बहुत काम की चीज है। आरएमएस वैल्यू, आई आरएमएस मतलब रूट मीन स्क्वायर वैल्यू। तो आरएमएस वैल्यू का मतलब क्या है? आरएमएस वैल्यू का मतलब है ये जो करंट दिख रहा है एसी कंटिन्यूअसली ऊपर नीचे ऊपर नीचे जा रहा है, इसका डीसी इक्विवेलेंट निकालने का। सुनो सुनो केयरफुली, ये जो करंट ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहा है, इस करंट का डीसी इक्विवेलेंट निकालने का। डीसी इक्विवेलेंट मतलब एक रेजिस्टेंस है और रेजिस्टेंस में से इतना करंट छोड़ दिया। देखो देखो मैं क्या बोल रहा हूं, एक रेजिस्टेंस है, उस रेजिस्टेंस में एक करंट छोड़ दिया तो कुछ तो रेजिस्टेंस गर्म होगा। अब उतना ही गर्म करने के लिए, रेजिस्टेंस को उतना ही गर्म करने के लिए डीसी करंट कितना छोड़ना पड़ेगा, रेजिस्टेंस को उतना ही गर्म करने के लिए डीसी करंट कितना छोड़ना पड़ेगा, तो वो डीसी का value is called RMS value of this AC. कुछ समझ रहा है क्या बोल रहा हूँ? उल्टा सीधा बहुत कॉम्प्लेक्स बोल रहा हूँ, कुछ समझ रहा है? उल्टा सीधा बोल रहा हूँ, थोड़ा कॉम्प्लेक्स बोल रहा हूँ, सेंटेंसेस कॉम्प्लेक्स है, थोड़ा दिमाग चलता है कि देखो इतना एसी का करंट, देखो वापस मैं एक बोलता हूँ उसके बाद फिर ट्राई, ट्राई नहीं करता। इतना एसी का करंट एक रेजिस्टेंस लिया, उसके अंदर से छोड़ दिया, ऐसा पस पस, ऐसा पस पस मतलब ऐसा करंट नहीं जाएगा, ऐसा आगे पीछे आगे पीछे होगा। तो ये वाला करंट एक रेजिस्टेंस में से छोड़ा तो रेजिस्टेंस गर्म हो जाएगा, ठीक है। अब उस रेजिस्टेंस को निकाल दिया, ये करंट बाजू हटा दिया, अब वापस लिया, उसको ठंडा किया मस्त एकदम, वापस नॉर्मल टेम्परेचर पे लाया। अब उसमें से इतना डीसी डालने का सो that वो उतना ही गर्म होना चाहिए जितना पहले होता था। एसी डालने के बाद जितना गर्म होता है, अब ये डीसी डालने के बाद भी उतना ही गर्म होना चाहिए। तो ये अब जो मैं पुट कर रहा हूं DC, this value of DC is called RMS value of this current.
तो इसका डीसी इक्विवेलेंट को बोलते हैं आरएमएस वैल्यू। समझा क्या रे? जरा कमेंट करके बताओ, समझा मैं क्या बोल रहा हूँ, क्या बक बक कर रहा हूँ, कुछ समझा क्या अभी? तो इसके डीसी इक्विवेलेंट को आरएमएस वैल्यू बोलते हैं। समझा समझा समझा, आई आई समझा क्या? अच्छा अच्छा, बहुत लोगों को समझ रहा है तो कोई बात नहीं। तो निकालते हैं कैसे इसको, इसको निकालते हैं कैसे? तो इसको ऐसा करते हैं, integration I square D T zero to T, full cycle का इंटीग्रेशन मारते हैं, नीचे integration zero to T D T, और ये पूरा रहता है रूट में, ये पूरा रहता है रूट में, ये पूरा का पूरा कैसा रहता है रूट के अंदर। समझा क्या? आई स्क्वायर डी टी का integration zero to T upon नीचे zero to T D T, और इस पूरे का रूट लेने का, पूरे का ही है ना, एक बार देखता हूँ, हाँ पूरे का ही है। ये आई स्क्वायर क्यों आया? आई स्क्वायर आर रहता है ना, हीट का वैल्यू, हीट का वैल्यू कितना रहता है आई स्क्वायर आर, तो इधर I square R D T रहता है, और फिर वो आर, अ, जाता है कैंसिल करते वक्त, वो क्या होता है फिर आर जाता है। अभी वो डेरिवेशन करके अभी बताता नहीं मैं, बस इतना याद रखो। ऊपर क्या है, हीट रहता है, हीट का कुछ तो आया, बोला था ना अभी, ये वाला जितना हीट प्रोड्यूस करता है, ये आरएमएस डीसी या आरएमएस इतना डीसी अगर डाला तो वो भी इतना उतना ही हीट प्रोड्यूस करता है। तो इधर आता है आई स्क्वायर आर, और इधर भी लिख सकते हैं हम लोग I R M S square का आर, तो इधर का आर और उधर का आर जाता है, इधर हीट प्रोड्यूस हुआ हुआ और इधर होने वाला हीट प्रोड्यूस, दोनों सेम चाहिए ना, तो ऐसा कुछ तो है, इसलिए आई स्क्वायर आर के लिए आई, आई स्क्वायर आता है। मतलब याद रहने के लिए बोल रहा हूँ, डेरिवेशन निकालने के लिए टाइम लगेगा और काम, काम का भी नहीं है, ये किधर से आया फॉर्मूला। तो आई स्क्वायर डी टी का इंटीग्रेशन एंड इधर डी टी का इंटीग्रेशन, तो ये कितना आता है, ये ऐसा अगर वेव है, ऐसा अगर वेव है, इसको साइन वेव बोलते हैं, ये साइन वेव है या फिर कॉस वेव भी बोल सकते हैं इसको, ये साइन्यूसाइडल वेव है, कॉस का वेव भी ऐसा ही दिखता है। अगर इसका इंटीग्रेशन मारा, ये इस वेव का इंटीग्रेशन मारा तो वो आता है peak value divided by root of two. तो ये फॉर्मूला रटो, ये ट्राई करो, होता है तो रटो, तुम पे छोड़ता हूं ये। इधर का भी ये वाला फॉर्मूला रटना पड़ेगा और इधर का भी ये जीरो, फुल साइकिल का एवरेज जीरो, आधे साइकिल का एवरेज इतना है, और फुल साइकिल का आरएमएस वैल्यू इतना है, फुल साइकिल का आरएमएस वैल्यू इतना है, ठीक है। चलो, तो ये साइकिल का जो भी वैल्यूज है अभी अच्छे से याद चाहिए, पूरे चैप्टर में लगने वाला है।
अगर ईएमएफ है, अगर ईएमएफ है तो ईएमएफ भी ऊपर नीचे होता है, ईएमएफ है तो वो भी ऊपर नीचे होता है। तो ईएमएफ का फुल साइकिल का एवरेज जीरो ही आएगा। ईएमएफ का हाफ साइकिल का average two E naught upon pi, two E naught, E naught मतलब पीक वैल्यू ऑफ ईएमएफ, और ईएमएफ का RMS value E naught upon root two आएगा, वही आता है। ईएमएफ का निकालना है तो ई नॉट लिखो, करंट का है तो पीक वैल्यू ऑफ करंट डालो। चलो चलो स्क्रीनशॉट मारो। हाँ आरएमएस है इसलिए रूट मीन स्क्वायर, तो स्क्वायर का रूट ऐसा रूट एंड स्क्वायर, तो स्क्वायर एंड रूट ऐसा याद रखना है तो भी याद रख सकते हो। स्क्वायर रूट मीन स्क्वायर है ना, तो स्क्वायर इसलिए स्क्वायर और रूट मतलब उसका रूट, तो ऐसा भी याद रख सकते हो। लेकिन कंसेप्ट वाइज कैसा है, इसने हीट प्रोड्यूस किया हुआ और इसने हीट प्रोड्यूस किया हुआ सेम चाहिए, तो इधर का I square R is equal to इधर का आई स्क्वायर आर, तो इधर रूट लिया तो आई स्क्वायर का रूट लिया, तो इधर रूट लेने के बाद ये आई स्क्वायर गया इसलिए आई बना इधर। चलो वापस एक बार कनेक्ट करो फिर आगे जाएंगे, वापस एक बार कनेक्ट करो।